नमस्कार, किस्सा यूपी का देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। आज किस्सा यूपी का में अतीक के नापाक इरादे की करेंगे। उमेश पाल हत्याकांड के बीच अतीक अहमद की माफियागिरी खत्म होने का सिलसिला जो शुरू हुआ वो बदस्तूर जारी है। पहले संपत्तियों पर एक के बाद एक बुलडोजर चले और अब एक बेटे का ही एनकाउंटर हो गया। हालात ये है कि जिस अतीक के नाम की तूती पूरे यूपी में बोला करती थी, आज उसी माफिया के बेटे के अंतिम संस्कार के कार्यक्रम में शामिल होने से लोग कतरा रहे हैं। अतीक गिड़गिड़ा रहा है, रो रहा है और अपने गुनाहों को कबूल कर चुका है। पर इसी बीच अतीक का पाकिस्तान कनेक्शन सामने आ चुका है। अतीक अहमद के पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी आईएसआई और कई आतंकी संगठनों के साथ साठगांठ के राज खुल चुके हैं। यूपी पुलिस की रिमांड कॉपी से पता चला है कि अतीक और अशरफ पाकिस्तान से हथियार खरीदते थे। इन हथियारों को पाकिस्तान से ड्रोन के जरिए पंजाब में गिराया जाता था। तो आज अतीक के पाकिस्तान कनेक्शन के किस्से पे ही चर्चा करेंगे। बातचीत के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं कैपिटल टीवी के एग्जीक्यूटिव एडिटर राजीव जी। राजीव जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
क्या है ये अतीक का पाकिस्तान कनेक्शन?
देखिए, यहाँ जो हिंदुस्तान में जितने भी ये जो कहा जाता है कमजोर अल्पसंख्यक समुदाय जो शांति दूत बने फिरते हैं मुस्लिम, ये सारे के सारे जितने भी मुसलमानों में गैंगस्टर हैं। अगर उत्तर प्रदेश की बात करें तो उत्तर प्रदेश में भी ये बड़े-बड़े गैंगस्टर मुसलमान कैसे पैदा हो जाते हैं, जबकि कहा जा रहा है कि मुस्लिम तो कमजोर कौम है, यहाँ पर उनके साथ अन्याय हो रहा है। ये सारे के सारे जो मुस्लिम कैरेक्टर हैं, गैंगस्टर हैं, ये सारे लोग कहीं ना कहीं पाकिस्तान से जुड़े रहते हैं। अतीक अहमद की जहां तक बात है, ये पाकिस्तान के उस लार्जर कॉन्स्पिरेसी का एक प्यादा है, हिस्सा है, जिसमें जब पाकिस्तान ने भारत के साथ दुश्मनी शुरू की थी 1947 के बाद, तो अलग-अलग दौर में पाकिस्तान ने भारत के साथ इस दुश्मनी का इस्तेमाल करने का तरीका बदला। पहले वो सीधे युद्ध में भारत को हराने की कोशिश की, 48 हो या 71 हो या 65 हो, हर बार पाकिस्तान ने सोचा कि भारत को नीचा दिखाएंगे, कमजोर दिखाएंगे, कब्जा करेंगे, लेकिन हर बार पाकिस्तान को मुंह की खानी पड़ी। उसके बाद उसने अपनी स्ट्रेटजी बदली, प्रॉक्सी वार, यानी कि छद्म युद्ध छेड़ा भारत के खिलाफ और आतंकवादियों को भेजना शुरू किया। इसके लिए एक इस्लामिक आंदोलन चलाया कि पूरे दुनिया के जो मुसलमान हैं वो भारत के खिलाफ आए, क्योंकि कश्मीर में भारत ने मुसलमानों का जीना हराम कर दिया है। अब ये स्थिति जब आई तो उसके बाद पहले उसको मुश्किल हो गई इस बात के लिए कि लोग कहां से लाएंगे। धीरे धीरे बदलता गया और फिर उसने तैयार किया भारत के लिए, भारत में रहने वाले उन मुसलमानों को जो पाकिस्तान के साथ हो सकते थे और पाकिस्तान को सिर्फ पैसा और हथियार देना पड़ता। इसमें शामिल कौन-कौन हुआ, उसमें एक सबसे बड़ा उदाहरण तो दाऊद इब्राहिम का है, क्योंकि दाऊद इब्राहिम उस समय एक गैंगस्टर था, मुंबई का डॉन था, और मुंबई का डॉन होने का उसको इतना अफसोस अब तक नहीं हुआ होगा जितना कि पाकिस्तान के साथ नाम जुड़ने के बाद। ये मुंबई में जो बम हमला हुआ था उसमें शामिल होने के लिए पाकिस्तान ने उसके ऊपर दबाव डाला, क्योंकि उसका नेटवर्क था और उस नेटवर्क का इस्तेमाल किया। और क्या हुआ, मुंबई हमले के बाद जो दाऊद इब्राहिम डॉन हुआ करता था वो आतंकवादी हो गया और उसे भारत छोड़कर जाना पड़ा। अब वही स्थिति अतीक अहमद की है कि अतीक अहमद अभी तक गैंगस्टर बना फिर रहा था। गैंगस्टर यानी कि गैंगस्टर बहुत सारे हैं, माफिया बहुत हैं, उसमें से अतीक अहमद भी एक है। इसलिए ये जो गैंगस्टर होते हैं उसके प्रति कुछ लोगों की सहानुभूति भी होती है। ये सहानुभूति पैदा किया जाता है पैसा देकर, मीडिया में रिपोर्ट छपवाकर, उसके कुछ ऐसी कहानियां बताकर कि ये गैंगस्टर मजबूरी में बना, इसके पीछे एक कहानी है, ये कैसे वहां तक पहुंचा और ये ऐसा क्यों कर रहा है। कभी-कभी एक समुदाय विशेष का मसीहा इसे बनाया जाता है। लेकिन जब आपके ऊपर आरोप देश के विरोध में साजिश करने का लगे तो उसके बाद आतंकवादी का टैग लग जाता है। अतीक अहमद के साथ यही हुआ। अतीक अहमद अभी इतने दिनों से जो चर्चा में है वो इस बात के लिए है कि 100 से ज्यादा केस है, वो बाहुबली है, वो नेता भी रह चुका है, सांसद भी रह चुका है और उसका पूरा परिवार राजनीति में भी सक्रिय है, अपराध में भी सक्रिय है। अब एक एक चीजें खुल के आ रही है। 5 बेटा था, अब 4 रह गया है, लेकिन चारों के चारों क्रिमिनल। भाई अशरफ क्रिमिनल, बहन ये जो आयशा नूरी है वो भी क्रिमिनल, वो भी कॉन्स्पिरेसी कर रही है, मास्टरमाइंड है कुछ शूट आउट का। उसके बाद बीवी शाइस्ता परवीन वो भी उसी में शामिल है। यानी पूरा का पूरा परिवार ही इसका है जो अपराधी है। अब उसके बाद अब सामने क्या आया, अपराधी होने के साथ साथ ये आईएसआई का एजेंट भी है। ये वैसे आतंकवादियों के साथ संपर्क में है जो सिर्फ हथियार नहीं देता है, इसको पैसा भी देता है। और ये जो लोग हैं वो वहां पर आतंकी संगठनों के लिए मुस्लिम युवाओं को तैयार करते हैं, भेजते हैं। तो अब जो स्थिति अतीक अहमद की है, जिस पर ये विलाप कर रहे हैं विपक्षी पार्टी के नेता इनकाउंटर पर सवाल उठा के कि गैर कानूनी है, वो धीरे धीरे एक्सपोज होना शुरू हुआ है, तो इनकी बोलती भी बंद होगी। क्योंकि जब उत्तर प्रदेश की पुलिस ने रिपोर्ट तैयार की, पूछताछ की और जानकारी मिली इस बात के कि ये कोई सामान्य गैंगस्टर नहीं है, ये अखिलेश यादव ने पाल पोस के, मायावती ने संरक्षण देके इन लोगों को बड़ा तो किया, लेकिन ये देश के लिए भस्मासुर है, इसका खात्मा जरूरी है। तभी योगी आदित्यनाथ ने आदेश दिया कि अब इनको बख्शने की जरूरत नहीं है, जहां मिले वहीं पर इसका सफाया करो, इसके पूरे नेटवर्क को तोड़ो। और उसी की कड़ी में ये असद का इनकाउंटर हुआ, उसी की कड़ी में गुलाम मोहम्मद मारा गया। तो ये लोग,
और क्या उसी की कड़ी में आगे भी जो बचे हैं आरोपी उसका भी एनकाउंटर होगा?
ये तो लगभग तय है, छह सात नाम तो अभी लिस्ट में शामिल है जिन लोगों ने ये खुलेआम योगी आदित्यनाथ को चैलेंज दिया था। एक चुनौती थी कि हम दिन दहाड़े बम फेंकेंगे, गोली मारेंगे, किसी की हत्या करेंगे, तुम्हें जो करना है वो कर लो। ये किसी सरकार के लिए चुनौती होती है। आप छुप छुपाकर अंधेरे में किसी की हत्या करते हो, ये, ये आपके अंदर का डर है कि प्रशासन में हमारी पहचान न हो जाए। लेकिन ये तो खुलेआम चुनौती थी कि सीसीटीवी कैमरे में आपकी तस्वीर है, आप मुंह सर ढके हुए नहीं हो, आप दिखाना चाहते हो कि हम अतीक अहमद के बेटे हैं, अतीक अहमद के लोग हैं, और उन लोगों के सामने आप चुनौती सरकार को देते हो गोली मारकर, हत्याकांड करके, बम मार के। तो ये चुनौती योगी आदित्यनाथ ने स्वीकार कर ली है और धीरे धीरे वो लिस्ट छोटी पड़ती जाएगी। जब जिस तरीके से प्रशांत कुमार ने जो बातें कही कि अतीक अहमद को छुड़ाने की एक साजिश थी जिसका इंफॉर्मेशन यूपी पुलिस को मिला था, ये तो ये संकेत था कि अगर अतीक अहमद को छुड़ाने की छोटी भी कोशिश होती तो आज असद के साथ अतीक के भी अंतिम संस्कार किया जाता होता। लेकिन ये अभी खत्म नहीं हुआ है, अध्याय अभी शुरू हुई है और इस अध्याय का अंत अतीक अहमद के साथ ही होना है।
जी, ये जो रिमांड मिली है इतने चार दिनों की, उसमें अतीक से पूछताछ होगी, अशरफ से भी पूछताछ होगी, पंजाब ले जाया जाएगा बताया जा रहा है। तो क्या हर एक पहलू को लेके यूपी पुलिस जांच पड़ताल करना चाहती है, उसके बाद अतीक का खात्मा करेगी पुलिस?
देखिए, ये तो अभी इस बात की जानकारी ले रही है कि ये जो नेटवर्क है वो कैसे काम करता है, क्योंकि पिछले दो सालों में कई रिपोर्ट्स ऐसे सामने आए कि पहले पंजाब से नशा का कारोबार होता था, ड्रोन से भी नशा के जैसे ड्रग्स भेजे जाते थे और बॉर्डर इलाकों में जो सुरंगें बनाई जाती है वो ड्रग्स के कारोबार के लिए इस्तेमाल किया जाता है। हथियारों का कारोबार ये जो पंजाब भेजता था या फिर इंडिया में जो भी हथियार भेजता रहा पाकिस्तान, वो कश्मीर के रास्ते भेजता रहा। लेकिन कुछ समय से ये लगातार सामने आने लगी कि कश्मीर नहीं पंजाब भी वो जगह है जहां से पाकिस्तान हथियार भेजता है। अब वो नेटवर्क बड़ा है, वो नेटवर्क सिर्फ अतीक अहमद के ख्याल से नहीं है कि अतीक अहमद के लिए काम करता है, वो दूसरे के लिए भी काम करता है, चाहे खालिस्तानी क्यों ना हो। अब अतीक अहमद से रिमांड में पूछताछ होगी, पंजाब ले जाया जाएगा उस नेटवर्क को, उस रास्ते को तोड़ा जाएगा जो पाकिस्तान से अब हथियार के सप्लाई का अड्डा बन चुका
जी, और पक्का, और पंजाब सरकार से तो कुछ उम्मीद भी नहीं कर सकते।
बिल्कुल, धन्यवाद।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद समझाने के लिए। तो अतीक का पाक कनेक्शन सामने आ चुका है। पुलिस की चार्जशीट से बड़ा खुलासा हुआ है। पाकिस्तान से ही हथियार सप्लाई होता था, ड्रोन के जरिए भी आता था हथियार, और इसी को लेकर अब मामले की जांच में एटीएस भी जुट गई है। एटीएस पाकिस्तानी हथियारों की तस्करी के मामले में अब पूछताछ करेगी। इसके अलावा अतीक और अशरफ से आईएसआई, लश्कर तैयबा के साथ संबंधों को लेकर भी पूछताछ होगी, जिसका हिसाब अब अतीक को देना ही होगा। आज के हमारे शो किस्सा यूपी का में फिलहाल इतना ही। कल एक बार फिर किसी और किस्से के साथ हाजिर होंगे। तब तक देखते रहिए कैपिटल टीवी। नमस्कार।